आज मैं पिसाद शेयर करूगी करीपत्ता के फाइदे की बारे में करीपत्ता होप्स और खान पान का एक इंपोर्टेंट हसा है करीपत्ते को हम सदियों से अपने कुकिंग में यूज करते आ रहे हैं करीपत्ता जो है वो हमारे खाने के स्वाद और खुश्बू को यह नहीं बढ़ाता बल्कि हमारे हेल्फ के लिए भी बेनिफीशल है तो चलिए देखते हैं इसके क्या है बेनिफिट्स करीपत्ता का तो वीडियो को अन तक जरूर देखिए ताकि आपको भी पता चल पाए कि करीपत्ता सिर्फ खाने में यूज नहीं होता वो बहुत सारे चीजों में यूज हो सकता है वो हमारे हेल्थ के लिए हमारे हेयर के लिए और हमारे फेस के लिए कितना ज़्यादा फाइदे मंद है अगर आप मुटापे से परिशान है और वेट लूस करना चाहते हैं तो फिर आप सुभा खाली पेट करीपत्ते के 8-10 पत्तियों को चबा लेजिए 15-20 दिन तक रेगुलर्ली असा करने से आपको वेट लूस करने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी करीपत्ते में विटमिन B1, B3, B9 और आईरन, कैलसियम, फॉस्फोरस काफी मातरा में पाया जाता है इसलिए इनको बालों में लगाने से आपके जो असमय बाद सफेद हो रहे हैं उन्हें ये रोपता है और हेर फॉल को भी ठीक करता है करीपत्ता ब्लड शुगर लेवर को कंट्रोल करने में हेल्प करता है इसलिए इसे डियाबिटीज के पेशेंट अगर खाएं तो उन्हें बहुत फायदा होगा आप इसकी चटनी बना कर खा सकते हैं या तो फिर आप करीपत्ते का पाउडर बना के उसे पानी के साथ इसका सेवन कर सकते हैं या तो फिर आप इसे ग्रीन टी की तरह पानी में उबाल कर भी पी सकते हैं करीपत्ते हमारे दिल को मजबूत करता है इसे खाने से हमारा इंक्रीज होता है और ब्लड प्रिशर जो है वह नियंतरित रहता है करीपत्ते में एंटि ऑक्सिडेंट आंटि फंगल और अंटि बैक्टिरियल प्रोपर्टीज होती है जो कि हमें इसकिन इंफेक्शन से एक चमबच करीपते के पाउडर में एक चमबच शहद मिला लिजिए और इसे दिन में दो से तीन बार इसका सेवन किजिए जिससे कि आपको खांसी जुकाम में बहुत रहत मिलेगी इसके लाब यह हमारे डाजेस्टिव सिस्टम यानि की पाचन तंत्र को भी मजबूत करता है चाश में आप करीपते को क्रश करके इसका सेवन करेंगे तो आपको जो ग्यास और एसेडिटी की प्रॉब्लम है वह भी दूर हो जाएगी उल्टी और अपच होने पर करीपते में नीबू का रस और शहर मिलाकर पीने से आपको बहुत फाइदा मिलेगा करीपता हमारे देखने की शक्ति को बढ़ाता है और इसके रेगुलर यूज से मोतिया बीन होने की जो संभावना है वो नहीं रहती है किड्नी और युरिनरी डीजीज में भी करीपता नाचरल होम रेमिडी की तरह काम करता है। तो इस था मेरा 11 ब्रेट्स कि आपको पसंद आई होगी then please do like, comment, share and subscribe to my channel and please don't forget to press the bell icon जिससे आपको मेरे आने वाली वीडियो की notifications मिलते रहे तो मिलते हैं मेरे next vlog में चल दें बाई बाई टेक केर